वल गाईज तो आपसे कुछ मिन्टों के अंदर AEW के साल का वन अप दा बिगेस पेपर व्यू AEW फुल गेर पेपर व्यू लाइब जाने वाला है और गाईज आज यहाँ पर इस पेपर व्यू के ऊपर AEW के दो-दो बड़े उमन टाइटल ऑन दा लाइन होंगे वल गाईज आज यहाँ पर AEW के फुल गेर के ऊपर AEW का TBS Championship on the line जाने वाला है यहाँ पर कृष्ट स्टेटलेंडर AEW का TBS Championship जूलिया हट और स्काई ब्लू के खिलाफ त्रिपल ट्रेट मैच में डिफेंट करेंगी और क्योंकि यह वाला मैच एक त्रिपल ट्रेट मैच है तो गाईज इसलिए इस मैच के अंदर टाइटल चेंज होने के बहुत ही जादा चांसे से क्योंकि गाईज इस समय AEW के अंदर AEW कंपनी इस्टिश को टीज कर रही गे कि स्काई बलू के निव डर्क करेक्टर के अंदर स्काई बलू जूलिया हट को जॉइन कर सकती गए और गाईज पॉस्बिली हो सकता है आज पेपर व्यू के ऊपर स्काई बलू यहाँ पर क्रिस्ट इस्टेटलेंडर पर उनका हील टरन करते हुए जूलिया हट को जॉइन करेंगी और गाईज पॉस्बिली पेपर व्यू के ऊपर स्काई बलू के मदब से जूलिया हट क्रिस्ट इस्टेटलेंडर को बीट करके बनेंगी एगडव्यू की ब्रैंड न्यू TBS चेंपियन वलब यह तो पेपर व्यू को दिख कर ही पता चलेगा कि एगडव्यू का TBS टैटल चेंज होगा या नही बट गाईज A.W. के TVS टैटल के लावा आज यहाँ पर पेपर वीव पर A.W. का वोमन स्वाट टैटल ऑन दा लाइन होने वाला है जाज A.W. के फुल गियर के ऊपर A.W. के वोमन चेंपिन हिकारू सीडा A.W. का वोमन चेंपिन सीब हमें यहाँ पर टोनी स्टूम के खिला डिफेंट करती हुँ दिखाई देंगी और गाईज बात करें यहाँ पर इस मैच की तो गाईज आज यहाँ पर इस मैच के अंदर भी A.W. के वोमन टैटल के चेंज होने की बहुत ज़्यादा चंसे से क्योंकि गाईज A.W. के अंदर हाल फिलाग में मरिया में के A.W. में डैब्यू करने के बाद हो सकता है आज A.W. के फुल गेर के उपर मरिया में A.W. के वोमन चेंपिन सीब मैच में इंटर्फियर करे और गाईज मरिया में के मदद से टोनी स्टोम यहाँ पर हिकारू सीडा को हरा के बनेंगी A.W. के ब्रैंड निव वोमन चेंपिन गलब यह तो पेपर व्यू को देखकर ही पता चलेगा कि आज यहाँ पर पेपर व्यू के उपर टोनी स्टोम चेंपिन बनती है या नही वल गाईज आपको क्या लगता है आज यहाँ पर A.W. के फुल गेर के उपर A.W. के दोनों वुमन टाइडल चेंज होंगे या नही आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताएगे